तो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने ये जान लिया था कि ये जो वेव्स आती हैं एक तरीके से जो एक इंसान की थिंकिंग को मोल्ड करने का काम करती हैं, Sixth Century BC के अंदर आती हैं और इन्होंने एक नई डायरेक्शन देने की कोशिश करी, ठीक है। और इंडियन सबकॉन्टिनेंट की बात करेंगे हम लोग स्पेसिफिकली इस चैप्टर के अंदर। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंटेलेक्चुअल अवेकनिंग से, ठीक है। Sixth Century BC को एक इंपॉर्टेंट पीरियड माना जाता है एंशिएंट एंशिएंट इंडिया की history के अंदर। और मैंने बता दिया आपको, बहुत ज्यादा ही बता दिया कि Sixth Century BC इंपॉर्टेंट क्यों माना जाता है। ये एक लैंडमार्क पीरियड था, ठीक है, जिसकी वजह से हमारे देश में या इंडियन सबकॉन्टिनेंट में ऐसा कहें कि इंटेलेक्चुअल और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट हुई इंडिया की, ठीक है। इतना ज्यादा इंप्रेस था एक हिस्टोरियन इससे जिसका नाम था will Durant. Will Durant, इसने इस एरा को का shower of stars. Mind you, SSC वगैरह या छोटे एग्जाम्स के अंदर इस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं, इसको लिख लेना कहीं पर इंपॉर्टेंट कि हु या फिर which historian regarded six century BC as shower of stars. तो या तो उसका आंसर होगा will Durant, या will Durant ने कौन से एरा को शावर ऑफ स्टार्स का, तो उसका आंसर है Sixth Century BC. ये चीज याद रखना, ठीक है, इस पैराग्राफ के अंदर ये चीज इंपॉर्टेंट थी। अब बात करते हैं, हमें अगर सोर्सेज पता लगाने हैं इंटेलेक्चुअल और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट के, तो हमारे पास सोर्सेज क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट जो इस टाइम पर थे हमारे पास हैं लिटरेरी सोर्सेज। देखो थोड़ा सा पास्ट में जाते हैं और एक जमाने की बात करते हैं थर्ड सेंचुरी बीसी की, जो कि था टाइम हड़प्पन सिविलाइजेशन का। हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंदर अलंकृता लिटरेरी सोर्सेज की जरा लिमिटेशन बता सकते हो मुझे? दिवजोत, लिटरेरी सोर्सेज पहले मुझे बता दो, क्लियर है आपको कि मतलब क्या होता है लिटरेरी सोर्सेज का? कशिश, क्या मतलब होता है लिटरेरी सोर्सेज का? है क्या मतलब होता है? कोई बताओ मुझे जरा, लिटरेरी वर्ड का क्या मतलब होता है, कोई तो बताओ। जो टेक्स्ट लिखे जाते हैं। तो अलंकृता, मैं ये पूछ रहा था जरा, हड़प्पा के अंदर लिटरेरी सोर्सेज की लिमिटेशन क्या थी, क्या ड्रॉबैक थे? नहीं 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 नहीं, हाँ हाँ हाँ, डिसाइफर नहीं हो पाई। प्रॉब्लम यहाँ पर ये थी कि जो वेरी गुड, वेरी गुड, तो उसको शाबाश शाबाश, तो उसको क्या कहते हैं? Problem of, problem of, very good, problem of decipherment. हम इसको डिसाइफर नहीं कर पा रहे हैं। अच्छा, हड़प्पन स्क्रिप्ट ना, मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, ऐसे लिखी जाती थी, जैसे पहली लाइन इसकी स्टार्ट हुई राइट से, फिर लेफ्ट से, फिर राइट से, फिर लेफ्ट से, ऐसे ही होता था, ठीक है। लेकिन इस पैटर्न को कहते क्या है? ये right left right left right left, क्या कहते हैं इस पैटर्न को? एक इसको स्पेशल नाम दिया जाता है। अलंकृता काफी बार बता चुका हूं, बताओ जरा मुझे, बहुत बार बता चुका हूं आपको। हे बूस्ट्रोफिडन, बूस्ट्रोफिडन, ये चीज याद रखना। डोंट वरी, इन वर्ड्स में कंफ्यूज मत हो, आएंगे एक टाइम पे, एक टाइम पर हमारा कोर्स जब आगे बढ़ेगा आएंगे, लेकिन थोड़ी सी चीजें एडवांस में मैं इसलिए बता देता हूं ताकि आपको बाद में सुनने में कुछ वो ना लगे, ठीक है। तो चलो हम आगे बात करते हैं। इस टाइम पर Sixth Century BC के टाइम पर जब हमें इंटेलेक्चुअल और कल्चरल अवेकनिंग जाननी है तो हमारे पास सोर्सेज अवेलेबल है, लिटरेरी सोर्सेज, ठीक है। और जो लिमिटेशन वहां पर थी हड़प्पा के अंदर, वो लिमिटेशन अब नहीं मिलेगी, क्योंकि लिटरेरी सोर्सेज यहाँ पर they were very well developed, क्योंकि अभी अभी इंसानी सभ्यता एक एज से होकर गुजरी है। याद है कशिश, अलंकृता, वैदिक एंड पोस्ट वैदिक एज, कितना कुछ लिखा गया वहां पर। दिवजोत, वेदास किसने लिखे थे? वेदास, हु रोट वेदास, क्या माना जाता है? वो तो ठीक है, वो तो चीज ठीक है, वो तो मतलब एक बिलीफ है, लेकिन अलंकृता, हाँ आर्यंस ने लिखे थे, ठीक है, आर्यंस ने लिखे थे, ये चीज याद रखना। छोटी छोटी बातें हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यही तो बात है, यही तो सीखने आप आए हो सब लोग कि दिक्कतें कहाँ हो जाती हैं आंसर मतलब मार्क करने में, ठीक है। हम लोग क्या है कि देखो हमारी एक लिमिटेशन होती है, हम लोग इंडियंस हैं, तो हमें ना वही बातें सिखाई जाती हैं कि भाई spiritualism, philosophical nature of something वो करके, तो हम ऐसे ही बोलते हैं। जैसे अब कशिश जब पहली बार आई तो काइंड ऑफ आंसर, मतलब ये ऐसा बोलती नहीं थी, लेकिन एक बात बता रहा हूँ कि जैसे अगर इससे पूछो कि सोलर सिस्टम में ऐसी चीजें वर्क क्यों करती हैं, तो कहती विष्णु जी की मर्जी, भगवान की मर्जी, मुझे क्या पता ऐसा क्यों वर्क कर रहा है, सोलर सिस्टम एक ही जगह पर क्यों बंद रखा है, वो कहती पता नहीं, समेट रखा होगा विष्णु जी ने, लक्ष्मी जी ने अपने पास, इस वजह से। तो यहाँ पर लिटरेरी सोर्सेज कौन कौन से थे? एक थे, अगर आपको जैना टेक्स्ट को समझना है, जैनिज्म को स्टडी करना है, देन एक टेक्स्ट का नाम है कशिश, जितनी बातें हमने वहां पर सीख ली थी ना, अब देखो यहाँ पर एक एक्स्ट्रा चीज आपको मिलेगी अपार्ट फ्रॉम NCERT, ठीक है। दिवजोत आप भी सीखो इसको, अलंकृत आपको तो पता ही है। अंग, अंग, अब ये जो आप जानते ही हो, जैसे जो पाली प्राकृत लैंग्वेज होती है उसमें ए साइलेंट होता है, तो बड़े सारे अंग हैं, मतलब जैना टेक्स्ट है ना प्लूरल, बड़े सारे लिखे गए हैं, तो इसलिए हम इसको कह रहे हैं Angas, ठीक है। और फिर अगर आपको बुद्धिस्ट लिटरेचर को स्टडी करना है, बुद्धिज्म के बारे में कुछ जानना है, then you have two sources, Tripitakas, ठीक है, तीन पिटक, ठीक है, और इसके और होती है जातक कथाएं। जातक कथाएं are actually the moral stories जिसमें बुद्धा ऐसे माने जाते हैं कि प्रीवियस बर्थ के अंदर ही वॉज एनिमल, ठीक है। और त्रिपिटक जो है ना उसके अंदर तीन बुक होती है, जैसे त्रि का मतलब होता है तीन, तो अलंकृता जरा नेम करके इनको बताना है त्रिपिटक कौन कौन सी, तीन पिटक कौन सी।
नंबर वन, एक सेकंड, एक सेकंड, सुत, एक, आराम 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 से, सुत पिटक, दूसरा विनय पिटक और तीसरा है अभिधम्म पिटक। ठीक है, ऐसे भाव। तो अब कॉजेस क्या थे, व्हाट वर द कॉजेस के ये इंटेलेक्चुअल अवेकनिंग हुई क्यों और ये बर्थ क्यों हुआ बुद्धिज्म और जैनिज्म का। ठीक है, इसके पीछे कुछ तो कारण होंगे ना। देखो एक कारण तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, उस टाइम पर कुछ इंसान ऐसे पैदा हुए जिनको प्रॉब्लम थी इस वर्ण सिस्टम के हिरार्किकल नेचर से कि भाई मैं क्यों, मतलब हम क्यों यकीन करें कि लेडर के अंदर बर्थ के बेसिस पर पर्सन डिटरमाइन होगा कि वो ब्राह्मण है, वो क्षत्रिय है, वो वैश्य है या फिर वो शूद्र है। और शूद्र वाला हमेशा नीचे क्यों आएगा और उनको उन तीनों की गुलामी क्यों करनी पड़ेगी? क्यों क्षत्रियास के ऊपर एक टैग है कि they will be regarded as rulers, ये बनेंगे एक तरीके से टीचर्स या फिर फिलोसफर्स, गाइड करने वाले, रियल पावर जो होगी हाथ में होगी इनके, और ये जो होंगे पैसा वगैरह कमाएँगे। क्यों मान लें हम इनको? ऐसा उस टाइम पर लोगों का एक आरोप था। तो बड़े सारे रीजंस थे कि ये नई इंटेलेक्चुअल अवेकनिंग, मतलब यहाँ पर आप इंटेलेक्चुअल अवेकनिंग समझ रहे हो इसका मतलब क्या है? जैसे यूरोप में रेनेसा और एनलाइटनमेंट का एरा आया था ना, तो इंटेलेक्चुअल अवेकनिंग का यहाँ पर यह मतलब है कि एक नई थिंकिंग आई थी कि अभी तक सोसाइटी के, ध्यान से सुनना, अभी तक सोसाइटी के जिस प्रकार से नॉर्म्स चल रहे हैं, रूल्स चल रहे हैं, रेगुलेशन चल रहे हैं, उसको तोड़कर पर्सन ने एक हिम्मत भरा कदम उठाया कुछ लोगों ने, और लोगों को बोला भाई साहब क्यों, किस चीज से डर रहे हो, क्यों सोसाइटी को नॉर्म्स के तोड़ने से डर रहे हो, क्या ये नॉर्म्स तुम्हारे लिए साइकोलॉजिकली और स्पिरिचुअली हेल्दी हैं क्या? क्या इससे तुम्हारी डेवलपमेंट प्रोग्रेस प्रोग्रेस वगैरह इंश्योर हो पा रही है क्या? क्या तुम अन्याय कर रहे हो अपने बच्चों के साथ, अपने आने वाली पीढ़ियों के साथ? तो लोगों को समझ में आया, हाँ भाई लॉजिक है इस चीज में। It is just like a कि आप तीनों ने ओ माय गॉड देखी है ना, उसके अंदर जैसे कुछ कुछ कंसेप्ट हैं कि दूध पूरा का पूरा शिवलिंग पे क्यों चढ़ाना है, थोड़ा सा चढ़ाकर भिखारी को दान कर दो। जो चीजें जैसे रिचुअल प्रथाएँ प्रैक्टिसेस होती है उसमें थोड़ा सा परिवर्तन लाओ, वो भी नई वेव देने की चेंज कर, कोशिश करता कि नहीं करता। फिर जब वो आ, उसका जो जर्नलिस्ट होती है, जब उसका इंटरव्यू लेती है, जब वो पूरी उसका आंसर कर देता है सारी चीजें बताकर, वो कहती है ना ये really you have changed my concept about God.
देखिए ना ओ my God movie Paresh Rawal Akshay Kumar की, ये चीज है, ठीक है। तो कुछ जो है एक्सप्लॉइटेटिव प्रैक्टिसेस जो थी इस टाइम पर चल रही थी, जिसकी वजह से नए नए फेथ जो थे, नई थिंकिंग जो थी वो आती चली गई। क्या चल रहा था इस टाइम पर, क्यों आया ये कॉजेज हम लोग जान रहे हैं इनके। ये कॉजेज अगर आप लिखकर आ जाओ पांच तो अभी आपको नंबर मिल जाते हैं। देखो सबसे पहले तो ये जो नए पर्सन आए जो कि जिनकी नई इंटेलेक्चुअल और स्पिरिचुअल थिंकिंग थी, वो परेशान थे किस बात से? उनको ये जो ब्राह्मणों के द्वारा जो ये कॉम्प्लेक्स तरीके से रिचुअल्स, सेक्रीफाइसेस कि भैया पैदा हुए हो, मैंने आपके हाथ पड़ा, आपके ऊपर आ, साया है, ठीक है, शनि की साढ़े साती है, आपके पूजा करवानी पड़ेगी, आपके ऊपर ग्रह दोष है, आपके फैमिली के अंदर ये है वो है, ठीक है। तो ये चीज़ ना जो कॉम्प्लेक्स तरीके से इतने रिचुअल्स, पूजा पाठ, प्रथाएं वगैरह जो थी, ये लोग इससे परेशान थे। क्योंकि अगर आप इन सबको मानकर देखो, चाहे आप गुरु नानक जी को मान के देखो, चाहे आप गौतम बुद्धा को मानकर देखो, या फिर वर्धमान महावीरा को मानकर देखो, इन सबका एक चीज थी कि अगर आप रिचुअल्स और सेक्रीफाइसेस में फंसे रह जाते हो ना, तो आप भागते रह जाते हो इधर उधर। फिर आप गॉड के साथ ना जो वन टू वन कनेक्शन बनाना चाह रहे हो ना, वो आप कभी बना नहीं पाओगे। आपकी रियल फॉर्म में भक्ति या फिर वर्शिप कभी निखर कर नहीं आएगी, उभर कर नहीं आएगी। इसका चलो एक एग्जाम्पल भी हम लोग माने। वैसे देखो, अगर हम हमारे घर में जिस दिन मान लो मान लो कि नवरात्रि की पूजा या फिर कोई हवन है, कशिश, दिवजोत, अलंकृता, घर में हुआ होगा या किसी के गए होगे या कोई पूजा पाठ वगैरह जब भी होती है, यार एक बात बताना, सारा का सारा टाइम हमारा कशिश इसी सब चीजों में नहीं निकल जाता। भागा दौड़ी करना, इसको फोन कर, पापा को फोन करके पूछ ले घी का डब्बा आया कि नहीं आया, ये हुआ कि नहीं हुआ, प्रसाद बना कि नहीं बना, गैस को देख ली उस पर हलवा चढ़ा हुआ है, इतने सारे रिश्तेदार आने वाले हैं, कहीं वो ना हो जाए, कारपेट बिछाओ, ये मूर्ति लगाओ, फूल करो, कमरा साफ कर दो, काम वाली से चिड़चिड़ करना कि पोछा लगाओ, आज भी लेट आई है तू। इतना ज्यादा पर्सन क्या कनेक्शन बना पा रहा है? फिर जब वो करने बैठा जब तक पूजा पाठ, तब तक वो थका है, उसका दिमाग थका हुआ है, उसका फिर ध्यान इसी सब चीजों पर है, लाइटिंग प्रॉपर है कि नहीं है, जिसको कॉल करा था वो आया कि नहीं आया, वो पता नहीं कहाँ फंसे रह गए, वो क्यों नहीं आए, वो पता नहीं क्यों चिढ़ गए, है ना, प्रसाद सबको मिला कि नहीं मिला, और कुछ चाहिए आपको नहीं चाहिए, वहां खाना रखा है खाना खा के जाना कृपया। पर्सन बना ही तो नहीं पाया, दूसरों को ही तो इंप्रेस करता रह गया इन सब में। तो बताओ ये कुछ गलत कह रहे हैं क्या? जब भी आप, मैं आपको पता है ये सारे एग्जाम्पल्स क्यों देता रहता हूं, ये चीज आपको जस्टिफिकेशन जब करनी होगी ना किसी भी इंटरव्यू के अंदर, मेंस के आंसर राइटिंग के अंदर, कि एक्सप्लेन जब आपको करना पड़ेगा तो आप रियल लाइफ सर्कमस्टांसेस एक्सप्लेन करना है इन सब चीजों को, कि सही तो कह रहे हैं जब आपको इनको डिफेंड करना हो। उसके बाद सेक्रीफिशियल सेरेमनीज जो है वो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होती हैं। मान लो जैसे अलंकृत आप जानते होंगे किसी किसी के ऊपर हिंदू हिंदू में ये बोला जाता है कि काल सर्प दोष है इसके ऊपर। अब ऐसे दोषों को मिटाने के लिए पर्सन दिल्ली से यात्रा करना शुरू कर रहा है, वो उज्जैन, महाकाल या फिर बारह ज्योतिर्लिंग के अंदर दर्शन करने हैं उसको। इजी काम है क्या? हर किसी के पास इतना पैसा और समय है क्या? बताओ जरा।
नहीं ना? तो ये ये चीजें बहुत महँगी हैं।
नहीं।
अब इतना कुछ है, एक बार बताओ, अगर दोष आपके ऊपर है दिवजोत, तो आपकी काम वाली के ऊपर नहीं आ सकता क्या? आपने तो हवन वगैरह घर पे करवाकर सौ कन्याओं को खाना वाना खिलाकर उनके पैर धुलवाकर आपने तो पंडित को बुलाकर अपने घर पे करवा लिया हवन यज्ञ वगैरह। काम वाली करवा सकती है इतना काम? बताना जरा, क्या है उसके पास इतने साधन, इतना पैसा, इतने रिसोर्सेज? कोई आएगा उसके घर में? वो आपको ही बुला ले कि आप चलो, आपके पैर पैर धुलाकर हम वो कर देंगे। जाओगे क्या उसके घर में बैठने, या आपकी दोस्त जाएँगी क्या? ये चीज है।
नहीं।
तो उसके बाद एक और चीज, ये बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि जो ये बिलीफ्स है ना, ऐसा मानते थे ये लोग कि वो ना काफी सारे लोगों की सुपरस्टिशियस बिलीफ्स और प्रैक्टिसेस हैं जो कि इंसानों को कंफ्यूज करती है। इंसान को समझ में नहीं आता वो करे क्या। कई लोग बोलते हैं हल्दी वाला पानी डालो, कई लोग बोलते हैं कि आपको मंगलवार को हनुमान चालीसा पढ़नी चाहिए, कई लोग ये बोलते हैं कि सुबह छह बजे नहा लो, कई लोग बोलते हैं तीन बजे उठते साथ ही नहा लो, कई लोग बोलते हैं कि बिना नहाए मंदिर नहीं जा सकते, लेकिन फिर गुरुद्वारे या फिर गुरुजी के आश्रम जा रहे हैं तो वहां पर तो ऐसी कोई बंदिश नहीं है। मैं एक और हाई लेवल पर जाकर बात करता हूं, मैं मेंस्ट्रुअल साइकिल के टाइम पर यू आर प्रोहिबिटेड टू, मतलब यू आर प्रोहिबिटेड, आपको रुकावट है कि आप टेंपल प्रीमाइसेस वगैरह के अंदर उन, उन दिनों एंटर मत करो, लेकिन ऐसी कोई बंदिश गुरुद्वारे में तो नहीं होती है, आश्रमों में तो नहीं होती है, गुरुजी के छतरपुर के मंदिर में तो नहीं है ऐसी कोई बंदिश है। तो इंसान कंफ्यूज है कि वो करे तो क्या करे कि अगर एक चीज को मैं वहां अप्लाई कर सकता हूं या कर सकती हूं तो दूसरी जगह पर क्यों नहीं। नॉनवेज छोड़ दो, ठीक है, अंडा छोड़ दो, फिर अगर चलो नॉनवेज अंडा नहीं खाते तो फिर दूसरी चीज प्याज लहसुन भी नहीं खाना चाहिए तुम्हें, चलो। और फिर कहीं कहीं ये सिखाया जाता है पूजा पाठ से कोई फर्क नहीं पड़ता, थिंकिंग प्योर रखो, कभी किसी का बुरा मत सोचो, कभी किसी का बुरा मत करो। चलो पर्सन वो भी कर रहा है, फिर पर्सन का सवाल ही उठता है मैं इतना परेशान क्यों हूँ, फिर आज तक तो मैंने तक कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, मैं तो पूरी कोशिश करी है मेरी वजह से कभी कोई रात को आंसू टपका करना सो सोए ना, किसी का सरदर्द होए ना, कोई मेरी वजह से डरे कप कपाए, लेकिन फिर भी सबसे ज़्यादा सफरर भाई आ, उस पर्सन के दिमाग में आएगा मैं ही हूँ, सबसे ज़्यादा किल्लत मुझे रिसोर्सेज की, या फिर मेरे घर में जो कलेश रहती है, हमने तो किसी का दिल नहीं दुखाया आज तक। तो फिर उसके बाद फिर आप अप्रोच करोगे तो कोई कहेगा शनि चालीसा पढ़ो, कोई कहेगा हनुमान चालीसा पढ़ो, कोई नंगे पैर मंदिर होकर आओ, कोई सुबह उठ के जल्दी नहा लो। तो इतना ज़्यादा कंफ्यूज रहता है, इतनी सारी रिचुअल प्रैक्टिसेस हैं, ये करो वो करो, ये चढ़ाओ वो चढ़ाओ, इसको दान दो उसको दान दो, पर्सन कंफ्यूज। ये दिक्कत थी इनको, मतलब ये के मतलब विद इन द हिंदुज्म ये सब चीजें होती हैं जो कि इंसान को कंफ्यूज करती हैं और भटकाती हैं उसको गॉड के साथ कनेक्शन बनाने से। फिर <clears throat> ऐसे नए इंटेलेक्चुअल और स्पिरिचुअल लीडर्स का ये बोलना था कि उपनिषद जो है ना, उपनिषद जो हैं वो थोड़े से ठीक हैं, फिर भी वो इंसानों को सेक्रीफाई सेक्रीफिशियल राइट्स करने का एक ऑल्टरनेटिव वे देते हैं, ठीक है, कि उसके अंदर याद है ना उपनिषद थोड़े से अच्छे भी थे। जैसे दिवजोत, अगर मैं आपको एक चीज बताऊं, कशिश आपको थोड़ा सा रिकॉल होगा, आप हो गए आई थिंक उस क्लास के अंदर, वेदास जो थे उनको हर कोई एक्सेस नहीं कर पाता था, लेकिन उपनिषद अरण्यकास को विमेन भी है ना, शूद्रास भी, ये भी सुन सकते थे। लेकिन फिर भी ना इन लोगों का ये कहना था, गौतम बुद्धा, गुरु नानक जी का, वर्धमान महावीरा वगैरह का जो भी था, लेकिन इस चैप्टर के अंदर हम लोग थोड़ा सा स्टिक रहेंगे गौतम बुद्धा और वर्धमान महावीर पर, इन लोगों का ये कहना था। लेकिन ये भी बहुत ज्यादा फिलोसफिकल बातें करते हैं जो कि कॉमन पर्सन, एक सीधा साधा व्यक्ति, आम आदमी नहीं समझ सकता इस चीज को। उसके बाद जो उस जमाने में जैसे अगर ये कहते थे कि धर्म चलो पूरा अच्छा है, हिंदुज्म पूरा अच्छा है, लेकिन क्या तुम्हारा रिलीजन तुम्हें इक्वालिटी नहीं सिखाता क्या? तुम ये चीज slavery, caste system, gender discrimination, तुम्हें चीज दिखती नहीं क्या? तुम औरतों को, लड़कियां पैदा होती है उसको तुम मार देते हो फीमेल इन्फेंटिसाइड, फीटिसाइड करके, और वहीं तुम नवरात्रों में नौ दुर्गा की पूजा कर रहे हो, घर पे तुम अपनी वाइफ को स्लैप कर रहे हो, अपनी बेटी को दुख दे रहे हो, अपनी आ, जो भी है किसी की किसी भी लड़की का दिल दुखा रहे हो, उससे बदतमीजी से बात कर रहे हो, ठीक है, उसको गंदी निगाह से देख रहे हो, लेकिन वही रिस्पेक्ट तुम्हें अपनी वाइफ के लिए, अपनी बेटे के लिए बहुत ज्यादा चाहिए। दूसरों और दूसरों को तुम ये ज्ञान देते फिरते हो कि हम वो क्या कहते हैं, औरतों के बड़ा सम्मान करते हैं। औरतों का तुम्हें सम्मान नहीं है, लेकिन बीइंग अ मर्द तुम्हारी कोई औकात ही नहीं है, बिना औरत के तुम इस पृथ्वी पे जन्म ही नहीं ले सकते, जिस मर्जी की आराधना करते रहना, लेकिन तुम्हें फिर भी औरत मारनी है, काटनी है, जलानी है, सती प्रथा करना है उसका। ये सब लोग इस चीजों से, इन सब प्रैक्टिसेस से बहुत ज्यादा परेशान थे, और वो ये कहते थे अगर सारी प्रैक्टिसेस अभी तक जो चलती आई हैं अगर इतनी बढ़िया हैं ही, तो ये गुलामी क्यों होती है? क्यों पर्सन अगर लोअर कास्ट में पैदा हुआ है तो उसको सबकी गुलामी करनी पड़ेगी? क्यों मर्द और औरत के बीच में फर्क है? जबकि मर्दों की तो कोई औकात है ही नहीं, बिल्कुल भी किसी काबिल नहीं है, किसी वो नहीं है, उनका वजूद, उनकी औकात सिर्फ एक औरत से होती है, लेकिन ये चीज किसी को रियलाइज नहीं है। अब देख एक बार बता ना, मेरी बातों से आप, मेरी बातें कैसी लगी वैसे सुनकर, जो मैंने पांचों के पांच पॉइंट बताया, बताओ कैसी लगी? मतलब इसको चैप्टर कोट के बताओ जैसे कैसा लगा ये सब पांचों पॉइंट पढ़कर,
ये तो आज भी काफी बातें लॉजिकल है आज की डेट में।
ये कैसा लगा सुनकर, बस ये बताओ, ये पांच पॉइंट सुनकर अगर मान लो आपने पहली बार सुने मुझसे तो लगे कैसे, फीलिंग कैसी आई? कशिश, अलंकृता, क्या लगा बताओ, कुछ बताना चाह रहा हूँ इसलिए पूछ रहा हूँ, बताओ।
मतलब फील वो वर्ड नहीं समझ आ रहा क्या बोलने की फीलिंग कैसे आ रही है?
हाँ मतलब ये ये सारे पॉइंट्स आप, हाँ ये सारे पॉइंट्स आपको कितने लॉजिकल लगे, क्या सिस्टमेटिक लगे, अच्छे लगे, बुरे लगे, ये पूछ रहा हूँ, क्या लगे बताओ।
लॉजिकल।
सही है ना? तो इसका मतलब अब मुझे एक बात बताओ, मैंने आपको ये पॉइंट प्रेजेंट करे, अब आप सोच के देखो, अगर कोई जो पर्सन है वो शूद्र है, वो औरत है, वो आ, कोई भी एक ऐसा पर्सन है जिसको मतलब इक्वल अपॉर्चुनिटीज उस टाइम पे एक्सेसिबल नहीं है, वो लोअर क्लास का पर्सन है, ठीक है, पैसों वगैरह की किल्लत है उसके घर परिवार के अंदर, अगर ये सारी बातें उसको बताई जाएंगी, मुझे एक बात बताना, हिंदुज्म रिलीजन को छोड़कर वो कहीं और आना पसंद करेगा कि नहीं करेगा? हाँ या ना? हाँ या ना बताओ। चेंज करेगा अपनी फील्ड के नहीं करेगा बताओ? अगर जो सफरर है, मैं कह रहा हूँ जो सफर कर रहा है वो शूद्र है, वो औरतें हैं, ठीक है, उनका लोअर क्लास स्टेटस है, वो ये बिलीफ्स प्रथाएं वगैरह पूजा पाठ वगैरह करवाना ये सब नहीं करवा पाते इतनी आसानी से, होगा कि नहीं होगा जल्दी बताओ?
हाँ जी।
होगा ना?
हाँ।
ठीक है, तो ये जो चीजें हैं ना, आ, इन सब चीजों की वजह से ये इंटेलेक्चुअल अवेकनिंग इतनी फेमस हुई, क्योंकि देखो ज्ञान हर कोई दे सकता है, लेकिन एक लॉजिकल सिस्टमेटिक वक्त के चलते चलते अगर कोई समझा पाए किसी को, जैसे कशिश याद है साइकोलॉजी के अंदर अलंकृता सिचुएशनलिज्म, ठीक है, और पीएसआईआर के अंदर कंटेक्सचुअल अप्रोच के जिस कंटेक्स्ट के अंदर बातें करी जाती है वो ज्यादा मीनिंग होता है, वो उसके अंदर हिडन मीनिंग लोगों को ज्यादा अच्छे से समझ में आते हैं। यही चीज देखो ना, यही चीज एक तरीके से कि रिलेट कर पाना एक तरीके से लोगों के साथ जो हुई, तभी तो इंसान वो चीजें समझ पाएगा। जैसे आपको एक बात बताऊं मैं, जब ब्रिटिशर्स हमारे देश आए ना, तो ये जो विमेन थे ना, मतलब सेक्शन जो थी विमेन का, और जो लोअर कास्ट का जो सेक्शन था, जैसे शूद्र वगैरह, दिवजोत, अलंकृता और कशिश, ये लोग पता है नहीं चाहते थे कि अंग्रेज हमारे देश को छोड़कर जाएं। पता है क्यों? अंग्रेजों के सिर्फ नेगेटिव एस्पेक्ट थोड़ी ना रहे हैं भाई, औरतों के लिए तो भगवान थे ये। सती प्रथा खत्म कर दिया, सती प्रथा खत्म कर दिया, और डिस्क्रिमिनेशन तो ये करते ही नहीं थे। मतलब देखो, नौकर अपनी हवेली पर किसी को बनाना, काम करना, उसके पैसे देना, ये एक रिस्पेक्टफुल चीज है, रेदर देन कि तुम, तुम्हारी परछाई भी मेरे ऊपर नहीं आनी चाहिए, अगर तुमने मुझे टच करा तो मैं नहा लूंगा। इस तरह की बातें, बातों में ब्रिटिशर्स यकीन नहीं करते थे। तभी तो वो हमें बोलते थे कि तुम ना मेंटेलिटी से, सोशल एटीट्यूड से तुम बारबेरियन हो, तुम जंगली हो। और जीसस क्राइस्ट ने हमें वाइट मैन्स बर्डन दिया है। वाइट मैन्स बर्डन मतलब क्या? हमारी गोरी चमड़ी है, तुम काले लोग हो, हमें ऊपर वाले ने भेजा है कि हम तुम्हारे ऊपर रूल करके तुम्हें थोड़ा सा इंसान बना पाए, जो कि इंसानी शरीर में तुमने जन्म तो ले लिया है, लेकिन तुम हो बहुत ज्यादा जंगली, बारबेरियन, क्योंकि तुम इन सारे ऑर्थोडॉक्स चीजों में, सुपरस्टिशियस बिलीफ्स में, मंगलवार को नखून मत काटो, काली बिल्ली रास्ता काट गई तो अपशगुन होता है, ऐसा दिया बुझ गया तो ये अपशगुन है, ये है वो है। वो कहते हैं तुम ऐसे पूरे अपनी जिंदगी ऐसी जीवन निकाल देते हो, तुम्हारा कोई प्रोग्रेस, कोई रूटीन, कोई कुछ भी नहीं है, you are full of negativity. तो ये विमेन और शूद्रों के लिए मसीहा थे, ये वो, वो लोग नहीं चाहते थे कि अंग्रेज कभी बाहर छोड़कर जाएं, ये चीज है, ठीक है। तो कल की क्लास से हम लोग बात करेंगे ओरिजिन ऑफ जैनिज्म के बारे में, ठीक है। Thank you very much for discussion.